Peppa और उसके परिवार को नई नीली कार पसंद है।
इस नई गाड़ी में तो बहुत सारे बटन्स हैं।
हरे बटन से क्या होता है डैडी?
चलो देखते हैं।
जादुई खिड़कियाँ।
हो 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 हो
डैडी, जादुई खिड़कियों को नीचे कर दो।
हो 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 हो।
नीले बटन से क्या होता है डैडी?
मुझे नहीं पता, चलो देखते हैं।
मुझे ये नई गाड़ी पसंद है, क्या हम इसे रख सकते हैं?
नहीं, हम इसे नहीं रख सकते पेपा, हमने बस ये आज के लिए ली है।
ओह।
ओह नहीं, लगता है बारिश होने वाली है।
हाँ, तो मैं छत ऊपर कर देता हूँ। तो कौन सा बटन कहा था उन्होंने? उप्स, मैं कितना बुद्धू हूँ। <laughs> ये रहा वो बटन।
नई कार ने डैडी पिग पर पानी उछाल दिया।
बुद्धू डैडी, वो गलत बटन है।
तो ये बटन रहेगा। उप्स, ये तो नहीं है, तो ये रहेगा। आ,
डैडी पिग भूल गए हैं कि कौन से बटन से छत ऊपर होती है।
ये गाड़ी शायद मुझे पसंद नहीं करती।
हम लाल बटन दबाकर देखते हैं।
हुर्रे!
<laughs> लेकिन बारिश अब रुक गई।
क्या फिर से छत नीचे कर दे?
क्यों नहीं, लेकिन कौन सा बटन था?
लाल वाला।
लाल वाला।
हुर्रे!
हुर्रे! <laughs>
दादा डॉग ने गाड़ी को ठीक कर दिया।
तुम्हारी गाड़ी ठीक हो गई।
हुर्रे!
Thank you दादा डॉग, ये रहे तुम्हारे पैसे। Thank you daddy pig. Good bye, good bye.
क्या तुम एक स्ट्रॉबेरी का बीज लगाओगी?
हाँ बिल्कुल।
ये बीज बढ़कर एक प्यारा स्ट्रॉबेरी का पौधा बन जाएगा। पहले एक छोटा छेद बनाओ।
फिर मैं ये बीज डालूंगी और मिट्टी से ढक दूंगी।
क्या मैं इसमें पानी डालूं?
नहीं नहीं, मैं पानी डालूंगी।
ठीक है, अब हमें इसके बढ़ने का इंतजार करना है।
पेपा और जॉर्ज बीज के बढ़ने का इंतजार कर रहे हैं।
इसमें तो कुछ भी नहीं हो रहा है,
हो, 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 तुम्हें धीरज रखना होगा पेपा, इसको बढ़ने में बहुत समय लगेगा।
पेपा, जॉर्ज, घर जाने का समय हो गया।
लेकिन हम इस पौधे के बढ़ने का इंतजार कर रहे हैं।
मुझे चाय के साथ स्ट्रॉबेरीज चाहिए।
चिंता मत करो पेपा, अगली बार जब तुम आओगी तो ये बीज एक पौधा बन चुका होगा।
और फिर हमें स्ट्रॉबेरीज मिलेंगी।
हाँ।
आओ चले Peppa.
Bye bye grandpa, bye bye strawberry. <laughs>
Grandpa pig Peppa के स्ट्रॉबेरी के पौधे की देखभाल करते हैं। कुछ दिनों बाद ग्रैंडपा पिग एक छोटे से पौधे को बड़ा हुआ देखते हैं। धीरे धीरे पौधा बड़ा और बड़ा होता गया। फिर एक दिन ग्रैंडपा पिग को बहुत खास कुछ दिखा।
स्ट्रॉबेरीज!
ग्रैंडपा, हम आ गए।
पेपा और जॉर्ज फिर से खेलने आए हैं।
ग्रैंडपा, ग्रैंडपा, क्या मेरा पौधा बढ़ गया?
हाँ, देखो।
ओह, स्ट्रॉबेरीज! <laughs> शुक्रिया ग्रैंडपा। ग्रैंडपा, क्या हम कुछ और उगा सकते हैं? डैडी, क्या होता है ये जासूस?
पेपा, जासूस एक खास व्यक्ति होता है जो चीजें ढूंढने में माहिर होता है।
मैं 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 चीजें ढूंढने में माहिर हूँ।
तो ठीक है, पेपा ही जासूस है।
जॉर्ज, मैं हूँ जासूस। मैं मदद करूंगी मिस्टर डायनासोर को ढूंढने में।
मुझे लगता है जासूस को जॉर्ज से कुछ आसान से सवाल पूछने चाहिए।
जॉर्ज, मिस्टर डायनासोर कहाँ है?
जॉर्ज नहीं जानता कि मिस्टर डायनासोर कहाँ है।
जासूस को सोचना चाहिए कि मिस्टर डायनासोर कहाँ हो सकते हैं।
मुझे पता है, मुझे पता है वो कहाँ है। <laughs> जॉर्ज जब भी नहाता है मिस्टर डायनासोर उसके साथ होता है, तो मिस्टर डायनासोर टब में होंगे।
मिस्टर डायनासोर टब में नहीं है।
ओह, मुझे पता है, मुझे पता है मिस्टर डायनासोर कहाँ है। <laughs> जॉर्ज हमेशा रात को मिस्टर डायनासोर को अपने बिस्तर पर सुलाता है, इसलिए वो वहीं पर है।
मिस्टर डायनासोर जॉर्ज के बिस्तर में भी नहीं है।
ओह,
शायद हमें गार्डन में ढूंढना चाहिए।
हाँ, गार्डन, मैं वही कहने वाली थी। मिस्टर डायनासोर कहाँ है?
मिस्टर डायनासोर को ढूंढना बहुत मुश्किल हो रहा है।
ओह, मिस्टर डायनासोर यहाँ कहीं नहीं है।
जॉर्ज, तुम्हें मिस्टर डायनासोर को हवा में उछालना पसंद है? मुझे लगता है इस बार तुमने मिस्टर डायनासोर को थोड़ा ज्यादा ऊपर उछाल दिया है।
वो वहाँ है, वो वहाँ है, मैंने उन्हें पहले देखा।
शाबाश पेपा, तुम सच में एक बहुत अच्छी जासूस हो।
डायनासोर। अरे ग्रैनी,
पेपा और जॉर्ज को चॉकलेट खाना पसंद है, लेकिन आज वो वापस जाकर पॉली पैरेट के साथ खेलने की जल्दी में हैं।
खत्म हो गया।
<laughs> तुम बच्चे कितना शोर करते हो।
ग्रैनी, क्या हम दोनों जाकर पॉली पैरेट को देख सकते हैं?
क्या तुमने अपना चॉकलेट केक पूरा खत्म कर लिया? फिर तुम जा सकते हो।
हुर्रे! <laughs> जॉर्ज, पॉली को कुछ कहो ना।
जॉर्ज थोड़ा झिझक रहा है।
हेलो।
पेपा और जॉर्ज को पॉली पैरेट के साथ खेलने में सच में मजा आ रहा है।
मैं हूँ Peppa Pig.
मैं हूँ Peppa Pig.
जॉर्ज, कुछ बोलो।
पेपा और जॉर्ज पैरेट बनने का नाटक कर रहे हैं।
मैं हूँ पॉली पैरेट।
पेपा पॉली पैरेट को कहने के लिए कुछ और सोच रही है।
मैं एक बातूनी पैरेट हूँ।
मैं एक बातूनी पैरेट हूँ।
पेपा, जॉर्ज, क्या तुम पॉली के साथ खेल रहे हो?
जी ग्रैनी। क्या हम आपकी मदद करें?
नहीं पेपा, तुम्हें कंप्यूटर नहीं छूना चाहिए। और जॉर्ज, तुम्हें भी कंप्यूटर नहीं छूना चाहिए।
हाँ जॉर्ज, तुम्हें ये नहीं करना चाहिए।
पेपा रुको।
माफ करना मम्मी, मैं सिर्फ जॉर्ज को बता रही थी क्या नहीं करना चाहिए।
ओह डियर, कंप्यूटर तो ये सब नहीं करता है।
Daddy pig, daddy pig,
क्या बात है mummy pig?
Daddy pig, आप कंप्यूटर ठीक कर सकते हैं?
आ,
जब तक आप कंप्यूटर ठीक करेंगे मैं लंच बना दूंगी।
आ, ठीक है मम्मी पिग, लेकिन मैं इन सब के बारे में ज्यादा नहीं जानता।
ओह शुक्रिया daddy pig.
Daddy pig computer ठीक करने जा रहे हैं।
हम्म, हम्म हम्म मुझे लगता है कि मैं इसे सिर्फ बंद करके फिर से शुरू कर दूं।
डैडी पिग ने कंप्यूटर ठीक कर दिया।
Hurray daddy! <laughs>
हाँ, मैं इन चीजों के बारे में थोड़ा बहुत जानता हूँ।
डैडी, क्या हम वो कंप्यूटर गेम खेल सकते हैं, हैप्पी मिसेस चिकन?
मेरे ख्याल से तुम्हें मम्मी से पूछना चाहिए।
मम्मी ने कहा हम बाद में खेल सकते हैं।
फिर ठीक है, लेकिन मुझे नहीं पता कि डिस्क कहाँ है।
यिप्पी!
हो, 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 हो।
Hello miss Rabbit.
Hello mummy pig.
हमें पेपा के लिए नए जूते खरीदने हैं प्लीज।
लाल जूते,
जरूर, हमारे पास तुम्हारे लिए कुछ प्यारे जूते हैं पेपा।
लाल जूते प्लीज।
बिल्कुल, लाल जूते।
वाव, नए लाल जूते। <laughs>
जॉर्ज और डैडी पिग ड्रॉट्स खेल रहे हैं।
ओ शाबाश जॉर्ज।
डैडी डैडी <laughs> मेरे नए जूते देखिए, ये लाल हैं।
ओ हाँ, ये लाल है।
मम्मी, आपको अच्छे लगे मेरे नए जूते?
हाँ पेपा, इनमें तुम बहुत स्मार्ट लग रही हो।
जॉर्ज, तुम्हें मेरे नए जूते अच्छे लगे?
सबको पेपा के नए जूते अच्छे लगे।
मुझे अपने नए जूते इतने अच्छे लगे हैं कि मैं उन्हें कभी कभी नहीं उतारूंगी। <laughs>
ये नहाने का समय है। पेपा ने नहाते हुए भी अपने नए जूते नहीं उतारे हैं। पेपा ने अपना पैजामा पहन लिया, लेकिन उसने अभी भी अपने नए जूते पहन रखे हैं। पेपा बिस्तर में भी अपने नए जूते पहनना चाहती है।
पेपा, क्या तुम पक्का अपने जूते नहीं उतारना चाहती?
मैं अपने नए जूते कभी नहीं उतारूंगी मम्मी।
ठीक है, गुड नाइट पेपा और George।
<laughs> Good night mummy, good night daddy.
Good night मेरे छोटे बच्चों।
पूरी रात बारिश होती रही और अब गार्डन बहुत गीला है। मम्मी पिग ने अपने बूट्स पहने हैं, डैडी पिग ने भी अपने बूट्स पहने हैं, जॉर्ज ने भी अपने बूट्स पहने हैं। पेपा ने अभी तक अपने नए लाल जूते पहन रखे हैं। जॉर्ज गीली घास में खेल रहा है।
मैं मिट्टी को धो देती हूँ।
पेप्पा, वो पानी गंदा है।
ओफो, पेपा ने गंदा पानी पूरी गाड़ी के ऊपर फेंक दिया।
ओह,
कोई बात नहीं, हम बगीचे के पाइप से उसे धो देते हैं।
हाँ हाँ, क्या मैं पाइप पकड़ सकती हूँ?
पेपा ने पाइप पकड़ी और डैडी पिग ने पानी शुरू कर दिया।
पानी कहाँ है?
पेपा, रुको।
Sorry mummy.
Daddy pig, please पानी बंद कर दीजिए।
ओह, <laughs> लो अभी किए देता हूँ।
ओहो, सब भीग गए।
चलो अब कार तो धुल गई।
हम सब भी धुल गए।
जाओ अपने आप को सुखा लो, मैं गाड़ी पॉलिश कर लेता हूँ।
बाद में मिलते हैं।
मिलते हैं बाद में।
डैडी पिग इतनी अच्छी तरह से गाड़ी पॉलिश कर रहे हैं कि उसमें उनका चेहरा दिख रहा है।
<laughs>
कितना मजेदार चेहरा है ना? ओह, और भी मजेदार चेहरे। ये तो पेपा और जॉर्ज हैं और मम्मी पिग भी।
<laughs> कितनी सुंदर चमकीली गाड़ी है ना?
हाँ, मैं इन सारी चीजों में बहुत ही एक्सपर्ट हूँ।
आह,
<laughs>
चलो आज मैं चलाऊंगी।
क्या सब तैयार हैं?
तैयार।
तो फिर चलते हैं।
कैसे हो दोस्तों? Hello Peppa. Hello सूजी, मैं हूँ राजकुमारी पेपा। तुम्हें मुझसे झुककर बात करनी चाहिए।
हेलो राजकुमारी, मैं मैं हूँ नर्स सूजी। मुंह खोलकर कहिए आ आ।
<laughs>
नहीं। मैं हूँ जोकर।
कुछ मजेदार करो।
रिबेका, तुम गाजर की ड्रेस में क्यों हो?
मुझे गाजर पसंद है।
डायनासोर।
बाप रे, डरावना डायनासोर।
पेपा आईने में खुद को खुशी से देख रही है।
दीवार पर टंगे हुए आईने, बताओ सबसे सुंदर कौन है? तुम हो पेपा।
Hello Peppa.
Hello, मैं परियों की राजकुमारी हूँ।
और मैं जादूगरनी। मेरे पास एक जादुई छड़ी है।
मेरे पास भी जादुई छड़ी है।
मैं तुम्हें मेंढक बना सकती हूँ।
और मैं भी तुम्हें मेंढक बना सकती हूँ।
डायनासोर।
ओहो, जॉर्ज तो खुद को देखकर ही डर गया।
ओफो जॉर्ज, देखो आईने में तुम ही हो। बच्चों, अब ये तय करना है कि सबसे अच्छा फैंसी ड्रेस किसने पहना है।
अब जज कौन बनेगा?
मैं, मैं।
<laughs> ये पेपा की पार्टी है तो जज भी उसे बनना चाहिए।
मैं जज हूँ, मैं जज हूँ। डैडी, जज क्या होता है?
जज तय करेगा सबसे अच्छा ड्रेस किसका है।
अरे वाह!
पेपा ये तय करेगी कि किसकी ड्रेस सबसे अच्छी है।
सूजी, क्या मैं तुम्हारा ड्रेस देख सकती हूँ?
मैं नर्स सूजी हूँ, मैं लोगों को ठीक करती हूँ।
शाबाश नर्स सूजी। अब डैनी।
मैं हूँ पायरेट।
आप तंदुरुस्त नहीं लगते डैडी, आपका पेट थोड़ा बड़ा है।
मैं तंदुरुस्त हूँ, अभी साबित करता हूँ। पहले क्या करके दिखाऊं?
अपने पैरों को हाथ लगाइए ऐसे।
आसान है।
डैडी, बहाना मत बनाइए, कोशिश तो कीजिए।
अब मैं बहाना नहीं बना रहा पेपा।
डैडी पिग सचमुच अपनी पैरों की उंगलियों को हाथ नहीं लगा सकते।
ओह डैडी, ये अच्छी बात नहीं है।
मुझे थोड़ी कसरत कर लेनी चाहिए।
जी डैडी, करनी चाहिए।
और वो मैं करूंगा कल से।
डैडी पिग, आपको अभी से एक्सरसाइज शुरू करनी होगी।
ओह,
फिक्र मत करो डैडी, मैं मदद करूंगी।
ओह ठीक है, मुझे तंदुरुस्त बनाने की जिम्मेदारी तुम्हारी। तो बताओ पहले क्या करूं?
पहले आपको थोड़े प्रेस अप्स करने हैं।
आसान है। ओह।
एक, दो, शाबाश डैडी। अब मैं चाहती हूँ कि आप सौ करें।
एक सौ?
हाँ।
चलो बच्चों, खाना बनाने में मेरी मदद करो।
मैं भी करूंगा।
नहीं डैडी, आपको सौ प्रेस अप्स करने हैं।
एक, दो।
मम्मी पिग, पेपा और जॉर्ज किचन में लंच बना रहे हैं। डैडी पिग अभी भी अपने प्रेस अप्स कर रहे हैं।
डैडी बहुत अच्छा कर रहे हैं।
दस।
हाँ, पर बहुत ज्यादा भी नहीं करना चाहिए।
बारह।
मैं जाकर देखती हूँ।
चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह।
डैडी पिग, आप चीटिंग कर रहे हैं, आपको प्रेस अप्स करने थे।
ओह, वो वो क्या है ना, टीवी पर एक दिलचस्प प्रोग्राम आ रहा था।
ओ शरारती डैडी।
शायद डैडी को मेरी पुरानी एक्सरसाइज बाइक से ज्यादा फायदा होगा।
हाँ, इसमें मजा आएगा। मैं साइकिल भी चलाऊंगा और साथ ही टीवी भी देखता रहूंगा। ये तो नामुमकिन है, ये साइकिल बहुत शोर कर।
जॉर्ज, चलो गुड़िया और डायनासोर्स के साथ खेलते हैं। <laughs> वो क्या है? एक भयंकर राक्षस है।
डायनासोर।
आ, ये एक डायनासोर है, बचाओ बचाओ।
डैडी पिग बाहर के कमरे में अखबार पढ़ रहे हैं। मम्मी पिग अपनी किताब पढ़ रही है।
वो क्या कर रहे हैं? पेपा, जॉर्ज, क्या चल रहा है? ये इतना शोर कैसा? वो आ, बचाओ! आ, आ,
ये क्या हो रहा है? कितना शोर कर रहे हो? और फर्श पर ये कितना सामान पड़ा है, इस पर गिरकर किसी को चोट लग सकती है।
कोई सचमुच गिरा है और उसे चोट भी लगी है।
अरे बाप रे, बेचारे डैडी पिग। अब चलो बच्चों, थोड़ी साफ सफाई कर ले।
पर मम्मी, हम गुड़िया और डायनासोर से खेल रहे हैं।
सफाई करने के बाद तुम खेल सकते हो।
पर ये तो सारा जॉर्ज का सामान है।
अच्छा, सचमुच? तो ये जॉर्ज का ही खूबसूरत ड्रेस होगा, है ना?
नहीं।
<laughs> आ, शायद थोड़ा सा सामान मेरा है।
हो, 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 हो।
<laughs>
तो चलो, मैं सफाई करने में जॉर्ज की मदद करूंगा और मम्मी पिग पेपा की।
क्यों ना हम रेस करें लड़कियां और लड़कों के बीच।
बेहतरीन आइडिया है। देखते हैं पहले सफाई कौन करता है। एक, दो, तीन। <laughs> हम जीत रहे हैं।
नहीं, बिल्कुल नहीं। <laughs> ये रहा। ओह, ये क्या है? टेडी, मैं तुम्हें कब से ढूंढ रही हूँ।
जल्दी पेपा, टेडी को अपने खिलौने के बक्से में रखो।
<laughs> Aye, captain.
जब कैप्टन दादा तुम सबको कुछ करने के लिए कहते हैं तो तुम्हें वो करना चाहिए।
बेवकूफी छोड़कर।
कैप्टन दादा कोई बेवकूफी वाली बात नहीं करते।
बिल्कुल नहीं कैप्टन दादा।
जॉर्ज, झंडा लहराओ। पेपा, बेल बजाओ।
Aye aye captain.
दादी पिग, व्हील संभालो।
आय आय कैप्टन।
चलो चलते हैं।
तेज चलो। <laughs>
शायद आपको थोड़ा धीरे चलाना चाहिए।
तुमने सही कहा दादी पिग, मुझे अपना सारा पेट्रोल खत्म नहीं करना है।
दादा पिग, तेज चलिए ना, अच्छा लग रहा था।
जाएंगे बेटा जाएंगे, हम बाद में तेज जाएंगे।
देखिए एक और बोट।
ये है दादा डॉग। वो डैनी को दिन भर नदी पर घुमाने लेकर आए हैं।
कैसे हो डैनी और दादा डॉग?
ओहो, कैसे हो दादा pig?
Hello Danny.
Hello Peppa.
दादा डॉग दादा पिग के बेस्ट फ्रेंड हैं।
<laughs> मुझे यकीन नहीं हो रहा है कि तुम्हारी बोट अभी भी तैर रही है दादा डॉग। वो तो तुम्हारी जितनी ही पुरानी है।
ये पुरानी बोट तुम्हारी जंग लगी बाल्टी से ज्यादा तेज चलती है दादा पिग।
ओ अच्छा, तो चलो समुद्री डॉग रेस लगाकर देखते हैं।
हारने के लिए तैयार हो जाओ पानी पिग।
आप दोनों छोटे बच्चों की तरह बर्ताव कर रहे हैं।
दादा डॉग ने मुझे पानी पिग कहा।
आपने पहले उन्हें समुद्री डॉग कहा दादा, आपको सॉरी बोलना चाहिए।
अगर उसने पहले सॉरी बोला तो बोलूंगा।
दादा, अपने दोस्त दादा पिग को सॉरी बोलिए, वो आपके बेस्ट फ्रेंड है ना?
नहीं।
डैडी, क्या मैं भी इस ट्रॉली में बैठ सकती हूँ?
ओह, तुम इस ट्रॉली के लिए बहुत ही बड़ी हो।
ओह।
पर तुम शॉपिंग में मदद कर सकती हो।
अरे वाह!
देखो, हमारी लिस्ट में चार चीजें हैं।
टमाटर, नूडल्स, प्याज और फल।
मैं सब ढूंढ लूंगी। इस तरफ।
पेपा और जॉर्ज को शॉपिंग बहुत पसंद है।
पेपा, पहले हमें टमाटर लेने हैं।
हम्म, मुझे दिख गए, मुझे दिख गए। ये देखो टमाटर मम्मी।
शाबाश पेपा।
एक, दो, तीन, चार।
अब उन्हें ट्रॉली में डालो।
मुझे टमाटर मिल गए।
शाबाश पेपा, टमाटर। लिस्ट की एक चीज मिल गई है। अब लिस्ट में दूसरी चीज क्या है?
नूडल्स। नूडल्स।
सही कहा जॉर्ज, लेकिन उसे नूडल्स कहते हैं।
नूडल्स।
नूडल्स पेपा और जॉर्ज का पसंदीदा खाना है।
अब ये नूडल्स कहां पर मिलेंगे?
मुझे दिख गए, इस तरफ नूडल्स। देखो मम्मी, ये रहे नूडल्स।
शाबाश पेपा, अब चलो जल्दी से इन्हें ट्रॉली में डाल दो।
ठीक है मम्मी। नूडल्स। जॉर्ज, इसे कहते हैं नूडल्स। नूडल्स।
<laughs> अब लिस्ट में आगे क्या है पेप्पा?
चिप्स।
चिप्स तो लिस्ट में नहीं है।
हमारे घर में बहुत सारे चिप्स हैं पेप्पा।
जरा याद करो।
मुझे नहीं याद आ रहा डैडी।
क्या तुम्हें याद है जॉर्ज?
डायनासोर।
डायनासोर?
जॉर्ज, यहाँ पर डायनासोर नहीं मिलता बुद्धू। <laughs> आज मेरा बर्थडे है। <laughs> जॉर्ज उठो, मेरा बर्थडे है। आज मेरी पार्टी है और डैडी जादू दिखाने वाले हैं। जल्दी चलो जॉर्ज, मम्मी और डैडी को उठाते हैं।
मम्मी पिग और डैडी पिग अभी भी सो रहे हैं।
उठिए, मेरा बर्थडे है, उठिए।
ओह, कितने बजे हैं?
बहुत देर हो गई है।
सुबह के पाँच बजे हैं।
हाँ, पूरा दिन खत्म हो रहा है।
हो, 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 हो।
चलो तुम्हारे बर्थडे की तैयारी करते हैं।
यिप्पी!
मम्मी पिग, डैडी पिग और जॉर्ज पेपा को उसका बर्थडे गिफ्ट देते हैं।
Happy birthday Peppa.
ओह, क्या है इसमें? गुड़िया का ड्रेस। मैं इसे टेडी को पहनाती हूँ। आप सबको thank you.
खुश रहो पेप्पा। मुझे नहीं पता था ये टेडी एक लड़की टेडी है।
ओह डैडी, आपको नहीं पता टेडी लड़की है? मुझे अपना नया ड्रेस पसंद है, thank you. कोई बात नहीं टेडी, बस इसे खराब मत करना।
तुम्हें पता है आज क्या क्या होने वाला है?
हाँ, मेरी बर्थडे पार्टी में मेरे दोस्त आ रहे हैं और डैडी जादू दिखाने वाले हैं।
हो हो हो, किसी को पता नहीं चलेगा कि वो जादूगर तुम्हारे डैडी है। तुम सबको बताओगे कि मैं अद्भुत जादूगर हूँ।
बुद्धबाजाओ।
हाँ, अद्भुत जादूगर।
डैडी तो पूरे हफ्ते से अपने जादू के खेल की प्रैक्टिस कर रहे हैं।
मेरे दोस्त आ गए। <laughs> यिप्पी!
पेपा के दोस्त आ गए। Candy Cat, Suzy Sheep, Danny Dog, Rebecca Rabbit और पेड्रो पोनी।
हेलो दोस्तों।
Happy birthday Peppa.
चलो बच्चों, पार्टी शुरू हो रही है।
क्या मैं इसे पहले इस्तेमाल कर सकती हूँ?
हो, हो, इसे इस्तेमाल करना तुम्हारे लिए थोड़ा मुश्किल है। मुझे भी इंस्ट्रक्शंस पढ़ने होंगे। ये तो मेरे लिए भी मुश्किल है।
सूजी शीप की मम्मी के पास एक मूवी कैमरा है। वो उसे ऐसे स्विच ऑन करती है।
ओहो, शाबाश पेपा।
मूवी तीन हज़ार खरीदने के लिए शुक्रिया। मैं आपकी पहली मूवी शूट करने के लिए बेताब हूँ।
क्या इस आवाज को बंद करने का कोई तरीका है?
आ, मुझे नहीं पता।
मूवी तीन हज़ार खरीदने के लिए शुक्रिया।
सूजी के कैमरा में ये बटन दबाने से ये आवाज बंद हो जाती है।
मूवी तीन हज़ार।
अब वो आवाज नहीं आएगी।
शाबाश पेपा।
तो पहले किसका वीडियो लूं?
डैडी मेरा लीजिए। <laughs>
Okay Peppa.
Hello, मैं हूँ Peppa Pig.
हो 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 हो। चलो आ जाओ सब लोग।
हेलो, मैं हूँ Peppa Pig.
हो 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 हो।
फिर से फिर से।
अच्छा ठीक है।
ये पापा बोले। हेलो, मैं हूँ Peppa Pig.
हो हो हो
फिर से फिर से। ये पापा बोले। हेलो, मैं हूँ Peppa Pig. फिर से फिर से।
हो हो। चलो अब कोई नया वीडियो बनाते हैं।
मैं जानती हूँ, डैडी पिग आप कमरे से बाहर जाइए, हम आपके लिए एक मूवी बनाएंगे।
अच्छा आइडिया है।
जब तक मम्मी, पेपा और जॉर्ज एक सीक्रेट मूवी बनाते हैं, तब तक डैडी पिग को किचन में रुकना होगा।
झांकना नहीं डैडी पिग।
हो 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 हो।
अब हम सबको कुछ करना होगा। जॉर्ज, पहले तुम करोगे। ओह <laughs>
क्या हो गया? क्या मैं अंदर आके देख सकता हूँ?
हो गया।
वाह, खजाना! कहाँ है वो?
हाँ, वो तो तुम्हें ढूंढना होगा।
ये रहा खजाने तक जाने का नक्शा।
और जॉर्ज मेरा पायरेट हैट पहन सकता है। ओह हेलो कैप्टन जॉर्ज।
<laughs> ये मैप थोड़ा मुश्किल है। डैडी आप मदद कीजिए।
क्यों नहीं पेपा, मुझे मैप पढ़ना आता है। ए, ये थोड़ा मुश्किल है।
ओह डैडी पिग, आपने नक्शा उल्टा पकड़ा है। <laughs>
अच्छा, मुझे भी ऐसे लगा था।
ये आसान है। लाल क्रॉस दिखाता है खजाना कहाँ है।
लेकिन गार्डन में वो दो सेब के पेड़ कहाँ हैं?
हम्म, मुझे नहीं पता।
तुम्हें मदद चाहिए?
हाँ प्लीज।
पहला क्लू बोतल में है, लेकिन बोतल कहाँ है?
मुझे दिख गई। <laughs>
पेपा ने पहला क्लू ढूंढ लिया है। बॉटल में मैसेज है।
देखिए, ये रही बॉटल।
शाबाश पेपा, देखते हैं मैसेज में क्या लिखा है। ओह, ये तो एक पायरेट का मैसेज है।
मम्मी, क्या आप मैसेज पढ़ सकती हैं?
हम्म, इस समुद्री डाकू की राइटिंग बहुत ही खराब है।
नहीं नहीं, पायरेट की लिखावट बहुत अच्छी है।
नहीं, मैं तो कुछ भी नहीं पढ़ पा रही हूँ।
पायरेट ने लिखा है, निशानों का पीछा करो।
निशान का पीछा करो।
जॉर्ज को दूसरा क्लू मिला है, कुछ एरोस के निशान जो लकड़ियों से बने हैं।
देखो, वो उस तरफ जा रहे हैं।
पेपा और जॉर्ज एरोस का पीछा कर रहे हैं।
देखो जॉर्ज, एक चाबी।
पेपा को अगला क्लू मिला है, एक चाबी।
बहुत अच्छे पेपा, अब सिर्फ तुम्हें खजाने का बॉक्स ढूंढना है जो इससे खुलेगा।
मम्मी, मुझे ठीक नहीं लग रहा।
मेरी प्यारी पेपा, तुम बीमार लग रही हो।
चिंता मत करो, मैं डॉक्टर ब्राउन बेयर को बुलाता हूँ।
डॉक्टर ब्राउन बेयर बोल रहा हूँ।
पेपा की तबीयत ठीक नहीं है, उसके चेहरे पर लाल दाने निकल आए हैं।
हम्म, पेपा को आराम करने दो, मैं थोड़ी देर में वहां पर पहुंचता हूँ।
पेपा को चेक करने डॉक्टर ब्राउन बेयर आए हैं।
हेलो बेटा पेपा, कैसी तबीयत है तुम्हारी?
मुझे ठीक नहीं लग रहा।
अपनी जबान जरा बाहर निकालो। हम्म, डरने की कोई जरूरत नहीं, पेपा को तो सिर्फ रैशेज आए हैं।
मुझे दवाई की जरूरत है।
रैशेज जल्दी ठीक हो जाएंगे, पर अगर तुम चाहती हो तो मैं तुम्हें थोड़ी दवाई दे देता हूँ।
हाँ, दीजिए ना।
इसका स्वाद शायद ही तुम्हें पसंद आए। चलो अब मुंह खोलो।
आ, यक, गंदी और कड़वी।
बड़ी ही बहादुर लड़की हो तुम, तुमने दवाई बहुत अच्छे से ली। पेपा को आराम करना चाहिए। उसकी तबीयत के बारे में मैं बाद में फोन करके पूछूंगा।
पेपा को लोग मिलने आ सकते हैं?
हाँ हाँ, जरूर आ सकते हैं। ये रैशेस फैलेंगी नहीं। Good bye.
Bye bye doctor Brown Bear.
Mummy, क्या मैं उठ सकती हूँ?
डॉक्टर ब्राउन बेयर ने कहा है कि तुम्हें कुछ देर आराम करना है पेपा।
पर ये कितना बोरिंग है।
डॉक्टर ने ये भी कहा है कि तुम्हें मिलने लोग आ सकते हैं।
क्या सूजी शीप मुझसे मिलने आ सकती है?
सूजी शीप पेपा की बेस्ट फ्रेंड है।
मैं उसकी मम्मी को फोन करती हूँ।
Hello Missus Pig.
Peppa Suzy से बात करना चाहती है।
Hello Suzy. Hello Peppa, मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मेरे चेहरे पर रैश है। डॉक्टर आए थे क्या? हाँ, डॉक्टर ब्राउन बेयर आए थे। उन्होंने कहा मेरी तबीयत ठीक नहीं है, पर मैं बहुत बहादुर हूँ।
जॉर्ज।
पेपा और जॉर्ज बर्फ में पैरों के निशान बना रहे हैं। पेपा और जॉर्ज को बर्फ में पैरों के निशान बनाना बहुत पसंद है। ओह, ये क्या?
इसमें हंसने वाली क्या बात है? जॉर्ज, चलो बर्फ के गोले बनाते हैं।
पेपा ने एक स्नोबॉल बनाया है। पेपा और जॉर्ज को बहुत मजा आ रहा है।
आ? वापस आ जाओ जॉर्ज के बच्चे। आ? आ?
ओह, लगता है कि खेल थोड़ा ज्यादा रफ हो गया।
Sorry George. George, चलो स्नोमैन बनाते हैं।
पेपा और जॉर्ज एक स्नोमैन बना रहे हैं। पहले उन्होंने उसका शरीर बनाया।
जॉर्ज, ये स्नोमैन का शरीर है।
अब वो स्नोमैन का सिर बनाएंगे।
अब इसे चाहिए हाथ, आंख और एक मुंह।
जॉर्ज को स्नोमैन के हाथों के लिए लकड़ियां मिली हैं। पेपा को स्नोमैन की आंखों के लिए और मुंह के लिए पत्थर मिले हैं।
ये इसका चेहरा है। हम पहचानो क्या खेलते हैं।
ठीक है, पहले मैं पूछूंगा।
डैडी पिग किसी चीज के बारे में क्लू देंगे और दूसरों को यह पहचानना है कि वो क्या है।
मैं अपनी छोटी छोटी आंखों से कुछ लाल देख रहा हूं, बताओ।
लाल। मेरी ड्रेस ये, ये लाल है।
नहीं, तुम्हारी ड्रेस जैसा लाल नहीं।
हम्म, गाड़ी।
सही जवाब, अपनी लाल गाड़ी।
<laughs> मेरी बारी। मैं अपनी छोटी आंख से कुछ नीला देख रही हूँ।
हम्म, जॉर्ज की नीली शर्ट।
नहीं
नीले रंग का गाड़ी में कुछ है?
नहीं, हार गए।
हार गए।
आकाश, नीला आकाश, मैं जीत गई।
डैडी पिग, क्या आपको पता है हम कहाँ हैं?
मुझे बिल्कुल पता है हम कहाँ पर हैं। अब ये रास्ता मैप के रास्ते जैसा तो नहीं लग रहा है।
ओह डैडी पिग, हम खो गए हैं।
हम नहीं खोए हैं।
तो हम यहाँ से हवा महल तक कैसे पहुँचेंगे?
जरा एक मिनट रुको।
सुनिए, हम दादा और दादी को फोन करते हैं।
दादा और दादी पिग को फोन करने की कोई जरूरत नहीं, मैं ले जाऊंगा हवा महल, चाहे पूरा दिन लग जाए।
पर हमारे पास पूरा दिन नहीं है।
हेलो, दादा पिग बोल रहा हूँ।
दादा पिग, हम हवा महल तक पहुँचने के रास्ते में खो गए हैं।
ओहो, क्या डैडी पिग नक्शा पढ़ रहा है?
<laughs> हाँ, डैडी पिग मैप पढ़ रहे हैं और अभी थोड़े चिड़चिड़े हो गए हैं।
मैं चिड़चिड़ा नहीं हुआ हूँ।
ये सबसे अच्छा रास्ता है। जब तक तुम्हें अपने सामने ऊपर की तरफ हवा महल दिखता नहीं, मेन रोड पर चलते जाओ।
Thank you दादा पिग। हमें मेन रोड पकड़कर हवा महल तक पहुंचना है।
जैसा मुझे लगा था।
<laughs> देखो, क्या वो हवा महल है?
हाँ, वही है हवा महल।
चलो गाड़ी।
वायलिन बजाना बहुत मुश्किल है।
पेपा, लगता है तुम ये टिन ड्रम अच्छा बजा सकती हो।
शुक्रिया डैडी।
ये आवाज ठीक है। पेपा को ड्रम बजाना अच्छा लगता है।
बहुत अच्छे।
हाँ, इसकी आवाज बहुत अच्छी है।
ये डैडी पिग का पुराना अकॉर्डियन है।
मैं ये मम्मी पिग के लिए बजाता था जब हम पहली बार मिले थे।
ओह डैडी पिग, मुझे ये धुन याद है।
हो, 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 हो।
जॉर्ज भी अकॉर्डियन बजाना चाहता है।
तुम बजाओगे जॉर्ज? अकॉर्डियन काफी मुश्किल है।
जॉर्ज, ये अकॉर्डियन बजाना उतना ही मुश्किल है जितना कि मेरा ड्रम।
ठीक है जॉर्ज।
शायद जॉर्ज अकॉर्डियन बजाने के लिए अभी थोड़ा छोटा है।
डैडी, इस बॉक्स में और कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट्स हैं?
बस ये हॉर्न।
क्या मैं बजाऊं?
तुम्हें इसे बहुत जोर से बजाना होगा।
इसकी आवाज ठीक नहीं लगती।
ये बिल्कुल नहीं बजता।
मुझे लगता है मैं इसे बजा सकती हूँ।
इसकी आवाज सच में अच्छी नहीं है।
हो हो हो, शायद इसके लिए कोई बड़ा और ताकतवर चाहिए मेरी तरह।
ये आवाज भी अच्छी नहीं है।
पेपा ठीक कहती है, ये बिल्कुल नहीं बजता।
कोई बात नहीं डैडी पिग, आप सिर्फ अकॉर्डियन बजाओ। आप इसे बहुत अच्छा बजाते हो।
<laughs> ठीक है, मैं इसे अच्छा बजाता हूँ, ये तो मैं खुद ही कह रहा हूँ।
और मैं अपना वायलिन बजाऊंगी।
और मैं ड्रम बजाऊंगी।
मम्मी पिग वायलिन बजाती है।
लेकिन मैं फूल नहीं हूँ, मैं Peppa Pig हूँ। <laughs> ये कितनी प्यारी है। मैं एक बटरफ्लाई बनना चाहती हूँ। <laughs>
पेपा बटरफ्लाई बनकर खेल रही है।
मैं एक छोटी बटरफ्लाई हूँ।
जॉर्ज भी खेलना चाहता है।
जॉर्ज, मैं बटरफ्लाई हूँ। तुम कुछ और क्यों नहीं बन जाते? मुझे पता है, तुम रेंगने वाले वर्म बन सकते हो। <laughs> देखो देखो, मैं एक बटरफ्लाई हूँ।
ओह डियर, जॉर्ज वर्म नहीं बनना चाहता, वो बटरफ्लाई बनना चाहता है।
जॉर्ज, जब मैं छोटा पिगी था मुझे वर्म बनकर खेलना पसंद था। वर्म बनना बहुत आसान है, मैं तुम्हें दिखाता हूं कैसे। पहले तुम्हें जमीन पर लेटना होगा, फिर इस तरह रेंगना होगा। <laughs> मैं एक रेंगने वाला वर्म हूँ।
जॉर्ज और ग्रैंडपा पिग को रेंगने वाले वर्म्स बनकर बहुत मजा आ रहा है।
<laughs> मैं एक छोटी बटरफ्लाई हूँ, मैं एक छोटी बटरफ्लाई हूँ।
<laughs>
देखो देखो, मैं एक छोटी बटरफ्लाई हूँ।
हाँ पेपा, तुम एक सुंदर बटरफ्लाई हो। <laughs>
ग्रैंडपा जॉर्ज अब क्या कर रहे हैं?
हम रेंगने वाले वर्म्स हैं। <laughs>
मैं भी रेंगने वाला वर्म बनना चाहती हूँ। मैं रेंगने वाली वर्म हूँ।
मैं एक रेंगने वाली वर्म हूँ।
<laughs> मैं हूँ रेंगने वाली वर्म, मैं हूँ रेंगने वाली वर्म। आप कैसे हैं? आप मुझे अच्छे लगते हैं। मैं हूँ रेंगने वाली वर्म। अब मेरी बारी है। ये मम्मी की ड्रेस है <laughs> और ये मम्मी का हैट है। <laughs> डैडी पिग, आपके जूते कहाँ हैं? <laughs> और अब मुझे भी जूते चाहिए।
<laughs> अब मुझे सुंदर लगना है, मम्मी की तरह।
पेपा को मम्मी का मेकअप बॉक्स मिल गया।
आहा! <laughs> पहले थोड़ा पाउडर। बहुत प्यारी। अब थोड़ी लिपस्टिक। कितनी प्यारी मम्मी पिग है। <laughs> आओ चले डैडी पिग, ये काम पर जाने का समय है। <laughs>
मम्मी पिग अपने कंप्यूटर पर काम कर रही है।
Hello Peppa, hello George.
जरा माफ कीजिए,
Peppa, मैं तो हेलो कह रही थी।
मैं Peppa Pig नहीं हूँ, मैं हूँ मम्मी पिग।
ओह हाँ बिल्कुल, हेलो मम्मी पिग।
हेलो, और ये है डैडी पिग। जॉर्ज।
और आपको भी hello daddy pig.
<laughs> Excuse me, मुझे बहुत काम करना है। हेलो, हाँ, ऐसा करो वैसा करो, जैसा चाहे वैसा करो। Good bye. <laughs>
Peppa को मम्मी पिग बनकर मजा आ रहा है, लेकिन जॉर्ज बोर हो रहा है।
माफ करना डैडी पिग, बस पूरा होने वाला है। लो, हो गया। ये एक सीक्रेट है। जॉर्ज, ये मेरा सीक्रेट बॉक्स है। ये खाली है, इसके अंदर रखने के लिए मुझे कुछ ढूंढना है।
जॉर्ज पेपा की मदद करना चाहता है।
नहीं जॉर्ज, सिर्फ मुझे पता होगा बॉक्स में क्या है। जब तक मैं पसंद करूं तुम बाहर इंतजार करो।
पेपा ने बॉक्स में रखने के लिए कुछ सीक्रेट चीजें पसंद की हैं।
अब मेरा सीक्रेट बॉक्स भरा है। जॉर्ज, तुम्हें इसके अंदर नहीं देखना चाहिए।
जॉर्ज को जानना है कि पेपा के सीक्रेट बॉक्स में क्या है।
अगर तुम चाहो तो गेस कर सकते हो। डायनासोर।
जॉर्ज को लगता है कि पेपा ने बॉक्स में एक डायनासोर को रखा है।
ओह जॉर्ज, तुम हमेशा हर चीज को डायनासोर ही कहते हो। और मैं तुम्हें बता दूं, एक डायनासोर इस बॉक्स में कभी भी नहीं बैठ सकता।
जॉर्ज पता नहीं लगा पा रहा है कि सीक्रेट बॉक्स में क्या है। डैडी पिग एक तस्वीर साफ कर रहे हैं।
डैडी, ये मेरा सीक्रेट बॉक्स है। मम्मी ने इसे मेरे लिए बनाया है।
ये बहुत अच्छा है पेपा। इसके अंदर क्या है?
ये एक सीक्रेट है। जॉर्ज ने पता लगाने की कोशिश की लेकिन वो नहीं बता पाया।
क्या मैं कोशिश करूं?
हाँ।
हम्म, क्या तुमने मेरा चश्मा अंदर रखा है?
नहीं। <laughs> आपका चश्मा तो आपके सिर पर है।
हाँ वो है।
आप भी ना डैडी, आपको सोचकर बताना चाहिए था।
क्या तुमने अपनी मम्मी के जूते बॉक्स में रखे हैं?
नहीं, और आप इससे ज्यादा नहीं सोच सकते।
पेपा को सीक्रेट्स पसंद हैं।
मम्मी, किसी को नहीं पता मेरे बॉक्स में क्या है। ओह, जॉर्ज के पास क्या है?
मैंने जॉर्ज के लिए भी एक बॉक्स बना।
पेपा, तुम्हें टमाटर पसंद है?
जी दादा पिग।
जॉर्ज, क्या तुम्हें टमाटर पसंद है?
ना। जॉर्ज को टमाटर पसंद नहीं है।
ओहो, तुम्हें सलाद के पत्ते पसंद हैं?
जी दादा पिग। ना। जॉर्ज को सलाद के पत्ते भी पसंद नहीं।
ओफो, मेरे पास कुछ तो ऐसा होगा जो जॉर्ज को पसंद हो। क्या तुम्हें खीरा पसंद है?
यक।
जॉर्ज को खीरा पसंद नहीं और सलाद के पत्ते भी पसंद नहीं और टमाटर भी नहीं।
तो जॉर्ज, तुम्हें कौन सी सब्जी पसंद है?
Chocolate cake. <laughs> बुद्धू जॉर्ज, चॉकलेट केक कोई सब्जी थोड़ी है।
हो हो हो, सब्जियों का जब अच्छा सलाद बन जाए तब शायद जॉर्ज को वो पसंद आएंगी।
वाह, बढ़िया टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा। पहले इन्हें अच्छे से धोना होगा।
पेपा और जॉर्ज दादी पिग की सब्जियां धोने में मदद कर रहे हैं।
बस अब धोना बहुत हुआ।
दादी पिग ने टमाटर, सलाद पत्ते और खीरे का सलाद बनाया।
दादा पिग, सबको लंच पे बुलाइए।
लंच।
दादी पिग ने खाने में पिज्जा बनाया है।
और ये रहा सलाद, दादा के टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा के साथ।
खाना शुरू करो।
जॉर्ज ने अपना पिज्जा खाया, पर जॉर्ज को टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा पसंद नहीं।
जॉर्ज, मैं लकड़ियां उठाऊंगी और तुम इन्हें पकड़ लेना। <laughs> <laughs> लकड़ियाँ इकट्ठा करने में मजा आ रहा है।
बहुत अच्छे, इतनी काफी है। बहुत अच्छा कैंप फायर है। अब जलाते हैं।
ये रही माचिस।
हो, हो, हमें माचिस की जरूरत नहीं है।
डैडी, माचिस के बगैर कैसे जलाओगे?
मैं पुराने तरीके से आग जलाने वाला हूँ। दो लकड़ियों को एक दूसरे पर घिसकर।
डैडी पिग कैंप फायर जलाने के लिए दो लकड़ियां एक दूसरे पर घिस रहे हैं।
आग कहाँ है डैडी?
थोड़ा सब्र करो।
वाह!
देखा कितना आसान है।
अब हम टमाटर का सूप गर्म कर सकते हैं।
आ, प्रकृति की आवाजें सुनाई दे रही हैं।
ये कैसी आवाज है?
ये कीड़ों की चींची आवाज है।
ये किसकी आवाज थी?
वो उल्लू है, देखो वहां पर।
वाह! और ये कैसी आवाज है?
ओह, मुझे समझ नहीं आ रहा।
ये डैडी के पेट की आवाज है। <laughs>
मेरे पेट की आवाज प्रकृति की सबसे अच्छी आवाज है। इसका मतलब खाने का वक्त हो गया।
मुझे टमाटर सूप बहुत पसंद है।
मुझे भी।
<laughs> और अब सुनो डैडी पिग की एक और आवाज।
आ, क्या, क्या?
चलो बच्चों, टेंट के अंदर अब सोते हैं।
हम सब इसमें कैसे जा पाएंगे? ये तो बहुत छोटा सा है।
सब ठीक है, जाओ तो अंदर। चलो मम्मी पिग, थोड़ी जगह दो मुझे।
डैडी, आप इस टेंट के लिए बहुत बड़े हैं।
कोई बात नहीं, वैसे भी मुझे बाहर सोना अच्छा लगता है।
Good night daddy pig.
अभी भी पकड़ा पकड़ी खेलती हो? ये तो छोटे बच्चों का खेल है।
ओह, हम ये खेलते हैं क्योंकि जॉर्ज को ये खेल पसंद है।
ठीक है, जॉर्ज के लिए खेलते हैं। तो फिर तुम असली रूल्स के साथ खेलती हो या फिर वो बच्चों वाले रूल्स के साथ?
असली रूल्स के साथ।
मैं शुरू करती हूँ। पकड़ने की बारी तुम्हारी। हिम्मत है तो पकड़ कर दिखाओ।
पेपा को क्लोई और जॉर्ज को पकड़ना है।
पकड़ सको तो पकड़ लो।
जॉर्ज, मैं तुम्हें आसानी से पकड़ सकती हूँ। तुम कितने छोटे हो। ये गलत है, तुम जॉर्ज की मदद कर रही हो।
क्योंकि वो बहुत छोटा है। क्या मैं तुम्हारी भी मदद करूं?
नहीं, मुझे मदद की जरूरत नहीं, मैं तुम्हारी तरह बड़ी हूँ।
तो फिर चलो पेपा, हमें पकड़ कर दिखाओ। तुम नहीं पकड़ पाओगी।
चलो पकड़ो हमें।
ये बहुत ही बकवास गेम है, कुछ और खेल सकते हैं?
ठीक है, मैं बड़े बच्चों के लिए एक अच्छा गेम जानती हूँ। उसका नाम है चतुर लोमड़ी।
चतुर लोमड़ी? मुझे खेलना है चतुर लोमड़ी। कैसे खेलते हैं?
एक खिलाड़ी होगा चतुर लोमड़ी और दूसरे उस पर झपट पड़ेंगे।
मुझे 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 बनना है चतुर लोमड़ी।
पेपा है चतुर लोमड़ी। जब उसका ध्यान नहीं होगा तब दूसरे उस पर चुपके से झपट पड़ेंगे। पर अगर पेपा ने मुड़कर किसी को हिलते हुए देखा तो उन्हें दोबारा पीछे से शुरुआत करनी होगी।
जॉर्ज, मैंने तुम्हें हिलते हुए देखा, पहले से शुरू करो। <laughs>
पकड़ लिया, मैं जीत गई।
लेकिन लेकिन मैं रेडी नहीं थी।
रूल्स के हिसाब से मैं जब चाहूँ हिल सकती हूँ, है ना जॉर्ज?
अब चतुर लोमड़ी बनने की बारी क्लोई की है। पेपा और जॉर्ज को बिना हिले रहना होगा।
पेपा, मैंने तुम्हें हिलते हुए देखा, फिर से शुरू करो।
ये गलत है, तुमने बहुत देर तक देखा।
रूल्स के हिसाब से मैं जितनी देर चाहूँ देख सकती हूँ। दोबारा शुरू करो।
जॉर्ज जीत गया।
मुझे पैनकेक्स बहुत पसंद है।
सबको पैनकेक्स बहुत पसंद हैं।
मैं पैनकेक्स पलटने में बहुत ही माहिर हूँ, ये मुझ पर छोड़ दो।
पक्का ना डैडी पिग? पिछली बार पैनकेक जमीन पर गिराने से आप जरा चिड़चिड़े हो गए थे।
मैं चिड़चिड़ा नहीं हुआ था, वो तो उस तवे की प्रॉब्लम थी।
मामी, क्या हम भी पैनकेक बनाने में आपकी मदद कर सकते हैं?
तुम आटा बनाने में मेरी मदद कर सकते हो। पहले मैं बाउल में सूखा आटा डालूंगी।
ओह।
अब मैं अंडा डालूंगी। अब दूध, फिर सबको हिलाऊंगी।
मम्मी, क्या मैं कर सकती हूँ?
हाँ जरूर पेपा।
पेपा को ये करने में बहुत मजा आ रहा है। जॉर्ज भी उसका साथ दे रहा है।
नहीं जॉर्ज, ऐसे मत करो।
अच्छा, अब बहुत हुआ हिलाना। मैं पैनकेक्स बनाती हूँ, तुम दोनों टेबल पर बैठो।
मम्मी पिग अब पैनकेक को पलटेंगी।
वाह!
उसे थोड़ा और ऊपर उछाल सकती हो मम्मी पिग।
जब अपना पैनकेक उछालोगे ना तब हमें सिखाना डैडी पिग।
मम्मी पिग ने जॉर्ज के पैनकेक के ऊपर थोड़ा सिरप डाला। यम्मी। ये पैनकेक पेपा के लिए है।
वाह!
<laughs>
तुम इसे और ऊपर उछाल सकते हो मम्मी पिग।
जब अपना पैनकेक उछालोगे तब मुझे दिखाने का चांस तुम्हें मिलेगा daddy pig.
Syrup please. Mmm, yummy. Daddy pig, Dada pig. Daddy egg, Dada egg.
Hello मेरे प्यारे बच्चों।
हेलो
Peppa, George, चलो सो जाओ जल्दी।
गुड नाइट मेरे छोटे पिगीज।
गुड नाइट, सो जाओ बच्चों।
Good night mummy, good night daddy.
कितने प्यारे बच्चे हैं।
अब जल्दी से सो जाओ।
जी मम्मी।
कितने अच्छे बच्चे हैं।
मम्मी पिग और डैडी पिग बाहर जाने के लिए तैयार हैं।
पेपा और जॉर्ज कितने अच्छे हैं। मम्मी पिग का कहना मान लिया और दोनों सो गए।
इन बच्चों को संभालना बहुत आसान है।
जॉर्ज, जॉर्ज, क्या तुम जाग रहे हो?
ये कैसी अजीब आवाजें हैं?
शायद हमें ऊपर जाकर देख लेना चाहिए।
पेपा, जॉर्ज, क्या तुम जाग रहे हो? लगता है दोनों गहरी नींद में सो रहे हैं।
ओह, तो इसका मतलब वो शोर पेपा और जॉर्ज नहीं कर रहे थे।
अब कुछ सुनाई नहीं दे रहा।
मुझे लगता है वो गहरी नींद में सो गए हैं।
ये रहे पेपा के दोस्त Candy Cat, Susie Sheep, Danny Dog, Rebecca Rabbit और पेड्रो पोनी।
बच्चों, आज एक नई स्टूडेंट I है, Peppa Pig. जाओ पेपा, अपने दोस्तों से मिलो।
हेलो दोस्तों। Hello Peppa.
Hello Peppa. Peppa.
हम शुरू करेंगे डेमी प्लिए से। डेमी प्लिए। अब एक छोटा जंप, पट्टी जीते।
नजाकत और सुंदरता से पटीशते। नजाकत और सुंदरता। पटीशते। नजाकत और सुंदरता।
बैले की क्लास बहुत मजेदार है।
अपने हाथ ऊपर उठाओ। ऐसा सोचो कि तुम एक खूबसूरत हंस हो। और तुम्हें क्या लगता है हंस कैसी आवाज करेगा?
नहीं।
वाह! नजाकत और सुंदरता।
पेपा को नाचना बहुत पसंद है। सबको नाचना बहुत पसंद है।
मम्मी मम्मी, हम सब ने हंसों की तरह डांस किया।
पेपा ने बहुत अच्छा किया।
ठीक है पेपा, मुझे पता है सोफा कहाँ रखा है।
<laughs> ये लो एक अच्छा सा magazine।
Thank you Peppa.
और प्यारा सा म्यूजिक सुनो।
Thank you Peppa.
<laughs>
<laughs> हमें उतनी कैंडल्स चाहिए जितनी मम्मी की उम्र है।
एक, दो, तीन।
ओ नहीं, हमारे पास उतनी कैंडल्स नहीं है।
डैडी, मम्मी कितने साल की है?
मैं तुम्हारे कान में बताता हूँ।
वाह, बहुत बड़ी है।
हो हो हो, मुझे लगता है तीन कैंडल्स काफी हो जाएंगी।
मम्मी पिग का बर्थडे केक तैयार है।
हुर्रे! <laughs>
हमें और कुछ नहीं, बस अब हॉल की सजावट करनी है।
ओह
हेलो मम्मी।
ओह, आ गए तुम लोग। मैं थोड़ी बोर हो रही थी।
मम्मी, क्या आप गार्डन में एक वॉक लेना चाहेंगी?
<laughs> क्या मेरे पास और कोई रास्ता है?
नहीं। <laughs> बाय बाय मम्मी, अच्छा सा वॉक लेना। हम आपको जल्दी बुला लेंगे, ठीक है?
मैं तो भूल ही गई थी कि बर्थडे पर कितना काम करना पड़ता है।
डैडी पिग, पेपा और जॉर्ज हॉल को सजा रहे हैं।
<laughs> मजा आ रहा है।
दादा और दादी पिग मम्मी पिग का बर्थडे मनाने आए हैं। Happy birthday mummy pig.
क्या तुम अंदर नहीं आ रही?
ओह, मैं अभी अंदर नहीं आ सकती। डैडी पिग, पेपा और जॉर्ज मेरे बर्थडे के लिए कुछ सीक्रेट कर रहे हैं।
ओह, अच्छी बात है, बाद में मिलते हैं।
बाय।
<laughs> मम्मी, क्या अब आप अंदर आना चाहोगी?
हाँ, बिल्कुल आऊंगी।
आंखें बंद करो। अपनी आंखें बंद ही रखो मम्मी। <laughs>